आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है बसंत काष्ठ तथा शरद काष्ठ पर टिप्पणियाँ लिखिए। तो पहले हम देखते हैं दोस्तों कि हमारा जो बसंत काष्ठ हमें दिया हुआ है ये क्या होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे बसंत काष्ठ। ठीक है, आइए देखते हैं बसंत काष्ठ क्या होता है। तो दोस्तों क्या होता है कि जब बसंत का मौसम आता है, ठीक है, स्प्रिंग जब आता है तो क्या होता है, इस ऋतु में जाइलम जो होता है पौधों के अंदर, जाइलम हमारा वृद्धि करके वृद्धि करके किसका निर्माण करता है, चौड़ी गुहा वाली वाहिका का निर्माण करता है। और इस समय में पादप के अंदर एधा यानी कि कैम्बियम जो है वह कैसा रहता है, सक्रिय रहता है, जिसके कारण जाइलम की वृद्धि में सहायता मिलती है। और इस प्रकार जो काष्ठ निर्मित होता है एधा की सक्रियता के कारण, उस काष्ठ को कहते हैं बसंत काष्ठ। दोस्तों ये जो बसंत काष्ठ होता है हमारा, क्या होता है, बसंत काष्ठ। ये बसंत काष्ठ रंग में, रंग में कैसा होता है, थोड़ा हल्का होता है और इसका घनत्व शरद काष्ठ की अपेक्षा कम होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि शरद काष्ठ क्या होता है। तो दोस्तों शरद काष्ठ, शरद काष्ठ यानी शरद ऋतु यानी कि शीत ऋतु, ठंड की ऋतु। ठीक है, तो शरद ऋतु के अंदर क्या होता है कि एधा निष्क्रिय हो जाती है। ठीक है, पादप की जो एधा होती है वो कैसी हो जाती है, निष्क्रिय हो जाती है। तो निष्क्रिय एधा के कारण क्या होता है, जाइलम के अंदर जाइलम की वृद्धि जो होती है वह कम होती है, वृद्धि भी कम होती है। दूसरा क्या होता है कि इसकी जो वाहिका है, वाहिका भी कम चौड़ी होती है। ठीक है, यानी कि संकरी गुहा वाली वाहिका बनती है किसमें, शरद ऋतु में। और इसी वृद्धि को हम क्या कहते हैं, इस वृद्धि से जो काष्ठ बनता है उसे ही शरद काष्ठ कहते हैं। यदि हम बात करेंगे इसके रंग की, तो इसका रंग होता है बसंत काष्ठ की अपेक्षा गहरा। ठीक है, और इसका जो घनत्व होता है वह भी बसंत काष्ठ की अपेक्षा अधिक होता है। तो ये हुए शरद काष्ठ और बसंत काष्ठ। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।